हेलो फ्रेंड्स, आज तो आप लोग बहुत खुश होंगे क्योंकि जिसका इंतजार आप साल भर से कर रहे थे, आखिर हमारे सीबीएसई द्वारा ली जाने वाली CTET exam W W CTET dot nic dot in ने आखिर वह डेट आपके सामने ला ही दिया और वह एग्जाम अब 2020 में न होकर 2021 तक चला गया, और लेकिन वह एग्जाम 2020 का ही होगा। तो सीटेट ने सीबीएसई के द्वारा जो डेट नया दे दी गई है वह है 31 जनवरी 2021। आपके पास है पूरा मौका 3 महीने का, और आप अभी तक तैयारी तो कर ही रहे, तो आपके मन में जो एक बेचैनी हो रही थी कि कब होगा एग्जाम, होगा या नहीं होगा, तो उन सारे चीज़ों को हमारे सीबीएसई ने क्लियर कर दिया है कि अब एग्जाम आपका 31 जनवरी 2021 को होना निश्चित है, तय हो गया है। अब आपके स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, जैसा कि जो 5 जुलाई को होना था उसके लिए तो आप पूरी तरह तैयार थे और आप लगातार तैयारी भी कर रहे हैं, तो आपके लिए एक बेहतर मौका है। आप 120, 125 स्कोर करें क्योंकि आप साल भर से लगे हुए हैं और फिर अभी आपको 3 महीने का मौका मिला है। अभी पूरा आपका नवंबर है, दिसंबर है और पूरा जनवरी है, 31 जनवरी यानी जनवरी का लास्ट डे है, तो आपके पास पूरा मौका है और मैं उस मौके को, उस सुनहरे अवसर को पाने में आपको काफी हद तक सहायक बन रहा हूं। मैंने आपके लिए लगातार वीडियो अपलोड करता रहा, आप लगातार उससे परिचित रहे, देखते रहे और आप केवल इस चैनल को देखकर सीडीपी हो या मैथ हो या ईवीएस हो या आपने अगर संस्कृत को सिलेक्ट किया है या इंग्लिश को सिलेक्ट किया है और हिंदी, तो आपको हर तरह का वीडियो मैंने कंसेप्ट से रिलेटेड दिया, टू द पॉइंट सीटेट के अनुसार दिया, और आप उतना भी वीडियो अगर देख लेते हैं तो आपकी सफलता ही नहीं, 125 स्कोर लाने में आपको कोई रोक नहीं सकता है। तो तैयार हो जाइए। और सीटेट ने एक और आपको सुविधा दिया है, 7 नवंबर से लेकर 16 नवंबर तक। मान लीजिए कि अभी चूंकि कोरोना का पूरा प्रभाव खत्म नहीं हुआ है, तो कोई अगर दिल्ली में है, मुंबई में है, कानपुर में है, तो वो अपना जो सिटी सिलेक्ट किए थे उसमें जाकर परिवर्तन कर सकते हैं 7 नवंबर से लेकर 16 नवंबर तक। अगर आप चाहते हैं कि आप दिल्ली में हैं, आपने बिहार के लिए अप्लाई किया था, तो आप उसको फिर से चेंज करवा के आप दिल्ली करवा सकते हैं। तो ये याद रखिएगा, 7 नवंबर से लेकर 16 नवंबर तक आप करा सकते हैं, रात 12 बजे 16 नवंबर तक। तो आप इसको मौका न भूलें। और 31 जनवरी 2021 के लिए आपके मन में अब एक योजना होना चाहिए कि हम क्या करें। 3 महीना काफी समय होता है सीटेट के लिए। तो आप सबसे पहले, मैं बार-बार वही समझाता हूं मोटिवेशन वीडियो के माध्यम से भी, कि आप किसी एक पर लगातार न लगे रहे, आप सबको देखें, लाइन बाय लाइन देखें, जो आपका ज्यादा कमजोर है उसको देखें। आप 10 क्वेश्चन रेगुलर प्रैक्टिस करें। और प्रीवियस ईयर तो सबसे महत्वपूर्ण है, इसलिए आप प्रीवियस ईयर को देखना ना भूलें। आप प्रीवियस ईयर के बाद फिर से रिवाइज कर जाए पूरा, और इस चैनल के माध्यम से आप जुड़े रहे और वीडियो देखते रहे और लगातार अपने सफलता की ओर अग्रसर होते रहे। तो मैं एक छोटा सा इंफॉर्मेशन कि अगला सीटेट आपका 31 जनवरी 2021 को बिल्कुल रविवार उसी समय, उसी तारीख और उसी समय के अनुसार होगा। तो आप लोग तैयार हो जाए आज से और पूरी तरह से सीटेट पर अपनी पूरी ऊर्जा को लगा दे। तो फिर मिलते हैं और किसी भी तरह का अपडेट आने पर मैं आपको सूचित करता रहूंगा। ये कोई फेक न्यूज नहीं है, आप इस पर जाकर W W dot CTET dot nic dot in पर इस न्यूज को देख सकते हैं। तो तैयार रहें और मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक take care, be enjoy, do practice. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।